एक ही विशय पर दो फिल्मों का बनना बॉल्यूट के लिए नई बात नहीं है एक बार तो शहिद भगत सिह के जीवन पर आधारित तीन फिल्में एक ही दिन रिलीज हुई थी कुछ समय पहले खबर आई थी कि सल्मान खान और करण जोहर सारा गड़ी की लड़ाई पर आधारित फिल्म बनाने वाले हैं जिसमें लीड रोल अक्षे कुमार निभाएंगे इसी विशय पर आजय देवगन फिल्म बनाने की घोशना बहुत पहले कर चुके थे करण और सल्मान के इस कदम से वे हैरान रह गए लेकिन उन्होंने कभी भी यह नहीं कहा कि वे इस विशय पर फिल्म नहीं बनाएंगे सल्मान कहते रहे कि वे फिल्म बनाने वाले हैं लेकिन अब उनकी फिल्म बंद हो गई है और अजय की फिल्म बनाने की योजना में कोई फेर बदल नहीं हुआ है सलमान को पीछे हटना पड़ा और एक तरह से अजय ने सलमान को मात देडा लिये हाली में अजय देवन ने खुलासा किया कि वे इस फिल्म को जरूर बनाएगे अजय ने कहा कि सलमान खान इसी विशे पर आधारित फिल्म नहीं बना रहे है कोई और इस विशे पर फिल्म बना रहा है या नहीं ये तो उन्हें मालूम नहीं है लेकिन वह निश्चित रूप से आगे बढ़कर इस विशे पर फिल्म बना रहे है अजय के नुसार यह फिल्म बड़े पेमाने पर बनाई जाएगी इसलिए इसे तयार होकर रिलीज होने में कम से कम दो साल लगेगे अगर कोई और इसी विशे पर भी फिल्म बना रहा हो तो उन्हें चिंता नहीं है खबर है कि राज कुमार संतोशी भी सारा गड़ी की लड़ाई पर फिल्म बना रहे हैं जिसमें रंदीप हुडा है आजय देवगन के फिल्म की कास्टिम होना बाकी है